सो हेलो एवरीवन, जितने लोग भी मुझे टेलीग्राम पे फॉलो करते हैं आप लोग देख सकते हो मैंने यहाँ पे एक हीट मैप डाला था यूएस Market का, एंड इसमें आपको साफ साफ दिख रहा है कि Market में बहुत ज्यादा मंदी चल रही है यूएस Market में। साथ में मैंने एक लाइन और लिखी थी, the worst day since 2020 crash, यानी कि 2020 में जो कोविड क्रैश था उसके बाद में सबसे बड़ा क्रैश यहाँ पे यूएस Market में अपने को देखने को मिला है। साथ में आप नेस्डैक डाउ जोन्स देखते हो तो 800 पॉइंट डाउ जोन्स, 400 पॉइंट नेस्डैक और दो-दो परसेंट डाउन है, और साथ में जापानीज Market तो 5% डाउन है। तो इन सबसे ये तो क्लियर हो जाता है कि हमारी Market भी कहीं ना कहीं ये रिएक्ट करेगी, और जो अपना Market अभी हाई लगा रही थी, Market कहां से आई है अभी 25,000 के बिल्कुल पास से आई है परसों ही, और Market ने कल गैप डाउन ओपनिंग देने के साथ में ये तो बता दिया कि मैं इस न्यूज को कहीं ना कहीं एक्सेप्ट कर रही हूं। तो अब Market में अगर हम देखते हैं निफ्टी 50 में Market में नीचे 24,000 तक Market आराम से टेस्ट करने आ सकती है अगर ये न्यूज रियल निकलती है और Market इसको अडॉप्ट करती है। तो अब इतने दिनों में हम Market ऊपर जा नहीं रही, तो क्या ट्रेडर और इन्वेस्टर पैसा नहीं बना सकते? इन्वेस्टर का तो देखो मुझे पता नहीं है, बट ट्रेडर जरूर बना सकते हैं, क्योंकि ट्रेडर एक चीज जानते हैं, short selling. तो short selling को सबसे पहले अपने आसान भाषा में समझ लेते हैं, बिल्कुल प्रैक्टिकल भाषा में होता क्या है। फॉर एग्जाम्पल आज आपने कोई 10 रुपए का स्टॉक बाय करा है, कल आप उसको 20 रुपए का होने के बाद में बेच दे रहे हो, तो यहाँ पे भी आपका 10 रुपए का प्रॉफिट है। तो ये हो गया हमारा लॉन्ग ट्रेड, इसको हम बोलते हैं शेयर बाजार की भाषा में लॉन्ग ट्रेड। अब ट्रेड नंबर 2, मान लो कोई चीज आज 20 रुपए की चल रही है, मैंने इसको यहाँ पे सेल कर दिया, और जब वो चीज दोबारा 10 रुपए की आ रही है मैं इसको बाय कर ले रहा हूं, यहाँ पे भी मेरा बीच में कितना प्रॉफिट हो रहा है, 10 रुपए का प्रॉफिट हो रहा है। तो इसको हमने बोल दिया जस्ट शॉर्ट ट्रेड। इतना ही आसान होता है। ये जो शॉर्ट और लॉन्ग है ये शेयर बाजार की भाषा होती है। अब क्या Market में हम ऐसा कर सकते हैं कि महंगा बेच देते हैं, सस्ता हम खरीद लेंगे, तो हम महंगा हमसे खरीदेगा कौन, ये भी एक दिमाग में क्वेश्चन आता है। तो उसके लिए आपकी जो हेल्प करता है वो आपका ब्रोकर हेल्प करता है। यानी कि फॉर एग्जांपल आपने अपने ब्रोकर से बोला कि ये जो स्टॉक है 2000 रुपए का है, मेरे लिए तू ये सेल कर दे और आज मैं तेरे से ये सेम बाय कर लूंगा। एक कंडीशन होगी, एक कॉन्ट्रैक्ट होगा, मैं तेरे को इसको बाय करूंगा ही करूंगा, चाहे ये ऊपर जाए या फिर चाहे ये नीचे जाए, आपको ब्रोकर उस स्टॉक को सेल करने के लिए दे सकता है। ठीक है, ये चीज आप समझ लो। अब अगर मान लो आपने इसको 2000 रुपए में सेल कर दिया, अगर ये आज शाम तक 2100 हो जाता है तो आपका लॉस लग जाएगा। अगर ये आपका 1500 हो जाता है, 1900 हो जाता है तो आपको प्रॉफिट हो जाएगा। तो ये चीज अवेलेबल है, बट इसमें एक दिक्कत होती है, ये आप जो ब्रोकर के साथ डील करते हो ये डील होती है सिर्फ इंट्राडे, यानी कि आप एक दिन के हिसाब से ही अपना सिस्टम लगा सकते हो कि ऐसा नहीं है कि 5-7 दिनों तक के लिए मंदी रहेगी, मैं 5-7 दिन बाद में तेरे से माल खरीद लूंगा, ऐसा नहीं होता है। आप जस्ट इंट्राडे अगर ट्रेड कर रहे हो तो आप इंट्राडे में ही सेल और बाय कर सकते हो। अब ये तो मैंने एक छोटी सी ट्रिक बता दी आपको stock market की, किसी भी शेयर को सेल कर सकते हो तो आपको इंट्राडे में सेल कर सकते हो। जब भी आप स्टॉक बाय करते हो आपको साइड में मैं स्क्रीनशॉट लगा दूंगा, वहां पे दो ऑप्शन आते हैं, ओवरनाइट एंड इंट्राडे। अगर आप वहां पे इंट्राडे डिसाइड कर देते हो, अगर आप उसको फिर सेल भी कर सकते हो। अगेन आप बाय तो कर सकते हो, और बाय करोगे तब कब, कब बेनिफिट होगा, जब वो ऊपर जाएगा। सेल करोगे तब कब बेनिफिट होगा, जब वो नीचे आएगा। ये तो बिल्कुल बेसिक वाली चीजें हो गई।
लेकिन समझने वाली चीज क्या है, जो सबसे मेन जो समझने वाली है कि short selling हम इतने आसान तरीके से कर तो सकते हैं, बट यहाँ पे और भी मल्टीपल वेज होते हैं जो इससे भी आसान है, तो उन वेज के बारे में जान लेते हैं। लेकिन उसके लिए आपको एक चीज की सहायता लेनी पड़ेगी जिसका नाम है एफ एन ओ। अब एफ एन ओ से तो काफी लोग डरते हैं, एफ एन ओ, बट एक एफ एन ओ ही मात्र एक ऐसा ऑप्शन बच जाता है जो हमें शॉर्ट सेल प्रोवाइड करता है कुछ दिनों तक के लिए। फॉर एग्जांपल मेरा व्यू है कि आगे आने वाले सात दिनों तक यहाँ पे गिरावट हो सकती है। हमने निफ्टी का चार्ट देखा, आज निफ्टी जहां पे भी है चौबीस हजार सात सौ पे चल रही है। अब मुझे पता है कि निफ्टी में चौबीस हजार आ सकता है, लेकिन ये सात सौ पॉइंट की जो गिरावट है ये एक दिन में आए, दो दिन में आए, तीन दिन में आए, कभी भी आ सकती है। तो उस कंडीशन में मैं सिर्फ और सिर्फ एफ एन ओ के अंदर अपनी पोजीशन बना सकता हूं। लेकिन एफ एन ओ के अंदर भी ऐसा नहीं है कि सिर्फ गया और मैं काम कर लिया। एफ एन ओ के अंदर अपने पास तीन तरीके आते हैं, तीनों ही तरीके डिस्कस करते हैं। सबसे जो पहला तरीका आता है वो होता है ऑप्शंस में, ठीक है। नंबर जो सेकंड तरीका आता है वो भी आता है ऑप्शंस में। नंबर जो थर्ड तरीका आता है वो आता है अपना फ्यूचर्स में। अब काफी लोगों को ऑप्शंस एंड फ्यूचर बिल्कुल सेम लगते हैं, जो कि नहीं है। तो पहले मैं आपको यही आपका जो डाउट है ये सॉल्व कर देता हूं कि फ्यूचर एंड ऑप्शन अलग-अलग होते हैं। तो सबसे पहले ऑप्शंस क्या होता है, ऑप्शंस के अंदर आपका सीई और पीई होता है। यहां पे आपकी जस्ट एक ऑप्शन होता है, एक प्रीमियम होता है। लेकिन फ्यूचर में क्या होता है, फ्यूचर में आपके पास सेम क्वांटिटी होती है लोट साइज वाली, और आपका जो लॉस प्रॉफिट होता है वो उस तरीके से चलता है। फॉर एग्जांपल निफ्टी आज चौबीस हजार पर है और मेरे को लग रहा है, सॉरी निफ्टी आज चौबीस हजार सात सौ पर है, मेरे को लग रहा है कि यहां से मार्केट नीचे आएगी। तो अगर मैं एक ऑप्शन बायर हूं तो मैं कर सकता हूं निफ्टी की चौबीस हजार सात सौ की पुट ऑप्शन को बाय कर सकता हूं, जिसका भाव मान लो मेरे को सौ रुपए का मिलेगा। अब अगर निफ्टी चौबीस हजार सात सौ से चौबीस हजार आ जाती है तो मेरी ये सौ रुपए वाली जो चीज है ये बढ़ सकती है। ये सौ की डेढ़ सौ भी हो सकती है, दो सौ भी हो सकती है, पांच सौ भी हो सकती है, हजार भी हो सकती है, अकॉर्डिंग टू द मोमेंटम. जितना फास्ट मोमेंटम आएगा, जितना जल्दी मोमेंटम आएगा आपकी बाइंग के बाद में, उतने ही जल्दी आपके प्रीमियम बढ़ते हैं। ये चीज आप जानते हो। सेकंड चीज आती है फ्यूचर में। फ्यूचर में ये रोल आपका खत्म हो जाता है। यहाँ पे आपका ऑप्शन किस तरीके से मोमेंटम कर रहा था, टाइम के हिसाब से। अगर आपका टाइम जल्दी आ जाता है तो आपके प्रीमियम ज्यादा मूव करते हैं। यहाँ पे फ्यूचर में नहीं है। अब मान लो अगर मेरे को फ्यूचर बाय करना है तो चौबीस हजार सात सौ पे भी निफ्टी चल रही है, तो मैं चौबीस हजार सात सौ का फ्यूचर यहाँ पे सेल कर दूंगा। अब मैं जब चौबीस हजार सात सौ का फ्यूचर सेल कर दूंगा, जब मार्केट मान लो मेरी चौबीस हजार आ जाएगी तो मेरे को कितने का प्रॉफिट हो रहा है, सात सौ रुपए का प्रॉफिट हो रहा है। यहाँ पे लॉट साइज कितने का है, पच्चीस का है। तो पच्चीस इंटू सात सौ जितना ही मेरा प्रॉफिट बनता है उस हिसाब से यहाँ पे कैलकुलेटेड होकर मेरा प्रॉफिट यहाँ पे बन जाएगा। तो फ्यूचर में क्या होता है, आपका जैसे स्टॉक नहीं बाय करते आप कि दो हजार रुपए का स्टॉक है, इक्कीस सौ का हो गया तो सौ रुपए पर स्टॉक आपका बाय हुआ, प्रॉफिट हुआ। इस तरीके से आपकी कैलकुलेशन होती है। बट ऑप्शंस में ऐसा नहीं होता। ऑप्शंस में आपको सारा कुछ समझना पड़ता है, आपको ऑप्शन चेन रीड करनी पड़ती है, देन आप ऑप्शंस के ग्रीक्स रीड कर सकते हो अगर आपको अपने ऑप्शन का मोमेंटम जानना है। तो ये चीज थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है, फ्यूचर ट्रेडिंग थोड़ी सिंप्लीफाई हो जाती है। स्टिल लोग ऑप्शंस में ज्यादा करते हैं, उसके पीछे एक सबसे बड़ा मेन कारण है कि जो ऑप्शन ट्रेडिंग है वो क्या है, चीप है Then future trading. ये एक ऐसा चीज है जिसमें कैपिटल कम होता है वो फ्यूचर में ट्रेड कर ही नहीं सकते, बिकॉज अगर आप आज एक निफ्टी का फ्यूचर बाय या सेल करने जाओगे तो आपको अप्रोक्स एक लाख रुपए चाहिए, और अगर आप यहाँ पे ऑप्शंस में पुट को बाय करते हो तो आप दस दस हजार रुपए से एक लोट को बाय कर सकते हो। लेकिन अगेन अगर आप ऑप्शन के अंदर ऑप्शन सेलिंग पढ़ते हो, ऑप्शन के अंदर अगर आप ऑप्शन सेलिंग आते हो तो यहाँ पे भी आपका जो कैपिटल है वो एक लाख रुपए लगता है। तो ये हो गया आपका ऑप्शन एंड फ्यूचर के बीच में जो मेजर डिफरेंस आने वाला है वो मैंने आपको बता दिया। अब हम आ जाते हैं दोबारा हमारे टॉपिक पे, टॉपिक से भटकते नहीं है कि मान लो अगर मेरे को short selling करनी है, short selling करनी है तो सबसे पहले एक चीज में ध्यान रखो कि आप किसके अंदर कर रहे हो, आप इंडेक्स के अंदर कर रहे हो या फिर आप स्टॉक्स के अंदर कर रहे हो। अगर आप स्टॉक्स के अंदर कर रहे हो तो अगेन आपके पास दो ऑप्शन आते हैं। नंबर वन इज आपके पास एफ एन ओ वाला स्टॉक है या फिर आपके पास कैश वाला स्टॉक है। अगर आपके पास कैश वाला स्टॉक है तो आपके पास दो तरीके आते हैं, या तो आप इसको ओवरनाइट वाली पोजीशन ले लो या आप ले लो इंट्राडे। अगर आप इंट्राडे में लेते हो तो, तो आपकी जो short selling है तो, तो आपकी short selling यहाँ पे पॉसिबल हो जाएगी। अदरवाइज वो स्टॉक में आप ओवरनाइट लेते हो तो आपको वहां पे कोई भी short selling की पोजीशन नहीं मिलती। आप एक ही काम कर सकते हो, तो वो सस्ता आएगा जब उसको दोबारा खरीद लेना, क्योंकि अगर आप कैश में बाइंग करते हो तो सिर्फ आप खरीद के ही पैसा बना सकते हो। अदरवाइज अगर आप इंट्राडे ट्रेड करते हो तो ही आप उसमें सेल साइड की पोजीशन बना सकते हो। तो यहाँ पे स्टॉक्स का एक सिनेरियो कंप्लीट होता है। स्टॉक्स का सेकंड सिनेरियो होता है एफएनओ। काफी स्टॉक ऐसे होते हैं जिनके अंदर एफएनओ अवेलेबल, अवेलेबल होता है, जैसे कि निफ्टी 50 के सारे स्टॉक्स देख लो और टोटली 180 कुछ स्टॉक है अप्रोक्स है जिनके अंदर आप एफएनओ ट्रेडिंग कर सकते हो। अब इन स्टॉक्स के अंदर आप अगेन दो ऑप्शन आते हैं, आप उसमें फ्यूचर में भी ट्रेड कर सकते हो, ऑप्शन में भी ट्रेड कर सकते हो। अब फ्यूचर एंड ऑप्शन का अलग अलग यहाँ पे कैसे हो गया मैं बताता हूँ। अगर आप मान लो किसी स्टॉक का फ्यूचर बाय कर रहे हो तो आपने उस स्टॉक का फ्यूचर बाय कर लिया, और अगर आपको उसमें शॉर्ट पोजीशन बनानी है तो आप जस्ट उसका फ्यूचर सेल कर सकते हो। देन अगेन अगर आप उसमें ऑप्शन ट्रेड करना चाहते हो तो आपको लग रहा है कि मार्केट मान लो नीचे आएगी तो आप ऑप्शन पुट ऑप्शन को बाय कर सकते हो। अगर आप एक ऑप्शन सेलर हो तो आप उसकी कॉल ऑप्शन को सेल कर सकते हो। अंडरस्टूड? स्टॉक्स का सिनेरियो बिल्कुल क्लियर हो गया। अब बात कर लेते हैं अपना इंडेक्स में कि इंडेक्स में किस तरीके से काम करेंगे। आपके पास दो ऑप्शन आता है। नंबर वन इज आप फ्यूचर में ट्रेड कर लो, ठीक है, यानी कि आप फ्यूचर को सेल कर लो, फ्यूचर को सेल कर लो। नंबर सेकंड ऑप्शन आता है ऑप्शंस में। ऑप्शन में आप क्या कर सकते हो, पुट ऑप्शन को बाय कर सकते हो। अदरवाइज अगर आप एक ऑप्शन सेलर हो तो यहां पे आप कॉल को सेल कर सकते हो। तो ये कुछ कंडीशन बन जाती है जब आप short selling को सीखने आते हो Market में। अब ये तो हो गया बिल्कुल बेसिक वाली चीजें, जो बिल्कुल बिगिनर है उनको मैंने बता दिया कि आप Market में क्या-क्या ऑप्शन कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे एक चीज समझने वाली है, जितने लोग ऑप्शन सेलर हैं वो डायरेक्ट आंख बंद करके सेल नहीं कर सकते, उनको अलग-अलग तरीके से सेल करना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल जो सबसे मेन चीज है आपको समझ सिखाता हूं मैं। तो जैसे अभी हमने फ्यूचर की बातें करी थी, फ्यूचर की बातें करी थी। अब फ्यूचर मान लो चौबीस हजार, चौबीस हजार सात सौ तीन पे चल रहा है, ठीक है, तो आप इसको एट दी एंड यहीं से सेल कर सकते हो, यहीं पे अपनी सेल पोजीशन लगा सकते हो। फॉर एग्जांपल मान लो अभी फ्यूचर चल रहा है आपका निफ्टी, बैंक निफ्टी में इक्यावन हजार तीन सौ तिहत्तर, तो आप इसको यहीं से डायरेक्ट सेल कर सकते हो, आपकी पोजीशन यहीं पे बन सकती है। लेकिन जब आप ऑप्शन सेल करते हो या फिर आप यहाँ पे ऑप्शन बाय करते हो, तो फॉर एग्जांपल अभी निफ्टी चल रही है 24,703, तो अगर आपको मान लो सेल करना है तो आपके पास तीन ऑप्शन आते हैं। आप एटीएम सेल करो, ओटीएम सेल करो या फिर आईटीएम सेल करो, क्योंकि यहाँ पे आपको स्ट्राइक प्राइसेस में डील करनी पड़ती है। तो अब कौन से short selling में बेस्ट आप अगर मान लो सेल कर रहे हो फिर बाय कर रहे हो तो कैसे करना होता है। देखो, अगर आप एक ऑप्शन बायर हो और अगर आपको लग रहा है कि मोमेंटम आपका फास्ट आ जाएगा तो आप किसमें ट्रेड कर सकते हो, ओटीएम में ट्रेड कर सकते हो एंड आईटीएम में ट्रेड कर सकते हो। अगर आपको ये लगता है कि मोमेंटम आने में थोड़ा टाइम है, लगभग आज भी आ सकता है मोमेंटम, कल भी आ सकता है, परसों भी आ सकता है, देन आप आईटीएम में ट्रेड करो। अंडरस्टूड? आईटीएम, एटीएम, ओटीएम होता क्या है नहीं आता तो बस कमेंट सेक्शन में कमेंट करो, बहुत जल्दी आपके लिए वीडियो लेकर आऊंगा। फिर आता है नेक्स्ट ऑप्शन कि मान लो आप ऑप्शन सेलर हो, आप ऑप्शन एक सेलर हो, आपको ऑप्शन सेलिंग करनी है, तो आप किस तरीके से सेल करोगे। फॉर एग्जांपल 24,700 पे Market है और 703 पे Market है, तो आप अगर सेल करना चाहते हो, आपको लग रहा है कि Market यहां से लगभग 24,500 आ सकती है, यानी कि 200 पॉइंट का आप यहाँ पे फॉल एक्सपेक्ट कर रहे हो, तो आपके पास जब आप ऑप्शन सेल करना चाहते हो तो आपके पास एक ट्रिक आती है ऑप्शन सेल करने की, जिसको हम बोलते हैं ऑप्शन चैन। जितने लोगों को ऑप्शन चैन नहीं आती मैं बताता हूं, आप एनएसई पे जाओ, वहां पे लिखो ऑप्शन चैन, आपके आगे ऑप्शन चैन आ जाएगी। आप ऑप्शन चैन में ये देखो, अगर मान लो 24,703 पे Market चल रहा है तो 24,700 से ऊपर, जैसे हमने मान लो 24,700 है और हम यहां से सेल साइड की पोजीशन बना रहे हैं, तो 24,750, 24,800, जिस भी स्ट्राइक प्राइस पे सबसे ज्यादा ओआई खड़ा होगा, सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट होगा, आप सिर्फ उस वाली कॉल को वहां पे जाके सेल कर देना। इससे होगा क्या, वहां पे काफी लोगों ने ऑलरेडी पोजीशन बना रखी है, आपकी पोजीशन भी वहां पे बन जाएगी। अब अपने को ट्रेड अपनी कट कब करनी है, आपको वहां का जब ओआई चेक करते रहना है थोड़ी थोड़ी देर में, जैसे ही उसका ओआई धीरे धीरे कम होता रहेगा, कम होता रहेगा, कम होता रहेगा, इसका मतलब Market आपके फेवर में नहीं जा रही है, Market उल्टी जा रही है। और लोग अपनी जब पोजीशन को कट कर रहे हैं, लोग अपनी पोजीशन को कट कर रहे हैं, तो आप उस टाइम अपनी पोजीशन कट कर सकते हो। अब नंबर सेकंड जो सिनेरियो मैंने आपको ये वाला तरीका बताया है वो इसलिए बताया, काफी बार लोग ट्रैप हो जाते हैं। काफी बार Market तो अपने साइड में नहीं चल रही होती, Market उल्टी साइड में चल रही होती है, लेकिन जो ओआई होता है ना, ओआई वो लगातार बढ़ रहा होता है, तो उस टाइम पे आपको घबराने की जरूरत नहीं है, बिकॉज आपके साथ लोग अपनी पोजीशन ऐड कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं, तो आपको बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है। बाकी ऑप्शन चैन पर, ऑप्शन चैन एनालिसिस पर, ओपन इंटरेस्ट पर हम बहुत जल्दी एक डिटेल वीडियो लेके आएंगे, तो इसलिए बस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और आज की वीडियो आपको कैसी लगी, short selling का मतलब क्या आपको समझ में आया, सारी चीजें मैंने आपको सिखाई, साथ में कुछ दिन तक Market में मंदी रह सकती है, ये मैं नहीं बोल रहा, ये आप अपनी एनालिसिस पे कर सकते हो।
मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड नहीं हूं, मैं ना कोई एडवाइजरी चलाता, तो मेरा ऐसा कोई बताने का मतलब नहीं है। बट हाँ, according to the levels and market में न्यूज, Market में कुछ दिनों तक मंदी आ सकती है, इसलिए मैं उस साइड के लिए, नेगेटिव साइड के लिए ट्रेड करूंगा। और नेगेटिव साइड में अगर आप ट्रेड करना चाहते हो तो आपके पास कितने ऑप्शंस आते हैं, किस तरीके से आप ट्रेड कर सकते हो, एज ए एजुकेटर मेरा बताना फर्ज था। एंड वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है। काफी दिनों के बाद में मैंने इस तरीके से बोर्ड पे आप लोगों के लिए वीडियो बनाई है। एंड मिलते हैं ऐसे नेक्स्ट पावरफुल वीडियो के साथ। मेरा टेलीग्राम आप सब्सक्राइब कर सकते हो बिल्कुल free of cost, link description में आपको मिल जाएगा। मिलते हैं ऐसे नेक्स्ट पावरफुल वीडियो के साथ, अब तक के लिए जय श्री राम।